आज हम बिना कड़वा लगे मेथी का पराठा और टेस्टी टमाटर की चटनी बनाएँगे। आइए हम देखते हैं कि यह पराठा कैसे बनता है। इसके लिए कढ़ाई में तेल डालेंगे, उसमें कुछ चॉप किया हुआ लहसुन की कली डाल देंगे और इसको धीमे आंच पर हल्का ब्राउन कलर कर लेंगे और एक गड्डी या हमारा मेथी का पत्ती है, इसको हम बारीक बारीक काट लिए हैं। इसको हम तेल में डाल देते हैं और तेज़ आंच पर दो से तीन मिनट तक इसको हम भूनते रहेंगे। यह पत्ती बहुत जल्दी नरम हो जाता है और गल कर मात्रा में कम हो जाता है। हमारा पत्ती अब तैयार हो गया है। इसको हम ठंडा होने के लिए रख देते हैं और अपने आटा की तैयारी करते हैं। आटा गूँथने के लिए हम एक बर्तन में चार कटोरी गेहूँ का आटा लिए हैं और इसमें हम एक छोटी कटोरी से बेसन लेंगे और एक मीडियम कटा हुआ या घिसा हुआ प्याज लेंगे और इसमें हम जो इस पत्ती को भूज कर रखे थे उसको डाल देंगे और टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें हम नमक डालेंगे। हम अपने डो के हिसाब से इसमें नमक डालेंगे और इसमें फोर्थ चम्मच हल्दी डाल देते हैं। हल्दी डाल देने पर पराठों का रंग अच्छा लगने लगता है और इनको हम आटों में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इनको उंगलियों के सहायता से मसल मसल कर चारों तरफ़ से मिला लेंगे, जिससे नमक हर जगह एक बराबर हो जाए। अच्छे से मिक्स होने के बाद इसमें हम पानी डालकर धीरे धीरे आटा को गूँथ लेते हैं। हम डो को नॉर्मल गूँथेंगे, ज़्यादा सॉफ्ट नहीं गूँथेंगे, क्योंकि इसमें प्याज और नमक रहता है, जिससे यह समय के साथ सॉफ्ट होता जाता है। अब यह हमारा डो तैयार हो गया है, इसको रख देते हैं और इसके साथ खाने के लिए टमाटर की चटनी की तैयारी करेंगे। आइए देखते हैं कि टमाटर की टेस्टी चटनी कैसे बनता है। हम यह आधा किलो लाल टमाटर धुल कर साफ़ कर लिए हैं और इसमें डालने के लिए कुछ लहसुन, अदरक और छोटा एक प्याज लेते हैं। इसको मोटे मोटे टुकड़ों में काट लिए हैं। इन सबको हम एक कुकर में टमाटर और लहसुन, अदरक, प्याज को भी डाल देंगे। इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे इसको ढक्कन लगाकर धीमी आँच पर एक से दो सीटी में अच्छी तरह गला लेते हैं। यह हमारा टमाटर गल गया है और इसके छिलके भी छूट गए हैं। अब इन टमाटरों के छिलकों को निकाल कर हम एक स्मूथ पेस्ट बना लेते हैं। ये हमारा एक स्मूथ पेस्ट बन के तैयार हो गया है। इसको टेस्टी बनाने के लिए अब इसमें हम एक कढ़ाई में तेल लेते हैं। इस तेल में गरम होने पर कलौंजी डाल देंगे। कलौंजी के बाद, कलौंजी डालने के बाद इसमें पेस्ट किया हुआ टमाटर को डाल देते हैं और इसको तेल में अच्छे से मिक्स करेंगे। इसमें हम फोर्थ चम्मच काला नमक डालेंगे, फोर्थ चम्मच सफ़ेद नमक डालेंगे और इसमें हम एक चम्मच अमचूर डालते हैं। यह अमचूर पाउडर है। आप खटास के लिए नींबू भी डाल सकते हैं और तीता के लिए इसमें एक चम्मच मिर्चा डालते हैं। ज़्यादा तीता के लिए आप ज़्यादा मिर्चा डाल सकते हैं। और इसमें हम चीनी डालते हैं। आप अपने मिठास के हिसाब से चीनी डालेंगे और इन सबको अच्छे से हम मिक्स करेंगे। मिक्स करते हुए इसको हम मीडियम आंच पर एक बॉयल आने तक खौलाएँगे और इसमें हम एक चुटकी रंग डालते हैं, जिससे हमारे चटनी का कलर अच्छा हो जाए। और लास्ट में खोलते समय इसमें हम आधा चम्मच कलौंजी मसाला डालते हैं, जिससे चटनी में स्वाद अच्छा हो जाता है और कल स्वाद के साथ साथ इसमें महक भी अच्छा आने लगता है। अब हमारा चटनी बनके तैयार हो गया है। अब हम पराठों की तैयारी कर लेंगे। अब इस तरह हम पराठों को बेल कर आप अपने हिसाब से तेल या घी में सेक सकते हैं। पराठों को आप अपने पसंद से गोल या ट्रायंगल जिस रूप में बनाना चाहें उस तरीके से बनाकर यह हमारा मेथी का पराठा और टमाटर की चटनी तैयार हो गया है। इस तरीके से पराठा आप बनाइए, इसका कड़वापन बिल्कुल नहीं लगेगा।